हे गाइस, स्वागत है आपका हमारे चैनल Comfy Cars में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं TATA की Blackbird के बारे में। तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसलिए आप वीडियो को एंड तक देखिए। और उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि अभी तक सिर्फ वन परसेंट लोगों ने सब्सक्राइब किया और नाइन्टी नाइन परसेंट लोगों ने नहीं किया, इसलिए हम टारगेट रख रहे हैं फाइव परसेंट का, इसलिए फटाफट से सब्सक्राइब कर दो। दोस्तों यहाँ पर TATA दूसरी कंपनीज को इतना ज़बरदस्त कॉम्पिटिशन दे रहा है कि वो भारतीय बाजार में अपने पाँव पसारे नहीं पा रहे। मतलब TATA एक के बाद एक इतने ज़बरदस्त ज़बरदस्त मॉडल लॉन्च कर रहा है कि किया सेल्टॉस और एमजी हेक्टर की जैसी गाड़ियों की बैंड बजी पड़ी। और एक तरीके से अच्छा भी कर रहा है TATA, क्योंकि दोस्तों किया जैसी गाड़ी के लिए आप सत्रह लाख रुपए देते हो, लेकिन अगर फिर भी वो बीस से टूट जाती है तो उसकी बिल्ड क्वालिटी तो एकदम कचरा ही है। लेकिन यहाँ पर TATA आपको बिल्ड क्वालिटी बहुत ही ज़बरदस्त देता है और आपकी सेफ्टी ही आपके लिए सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए। यहाँ पर दोस्तों बात करें इसके प्लेटफॉर्म की, जैसे कि हैरियर में रेंज रोवर का प्लेटफॉर्म यूज़ किया गया था, उसको शेयर किया गया था, उसी तरह इस कार में आपको टू डोर की जो डिफेंडर आती है उसका प्लेटफॉर्म शेयरिंग देखने को मिल सकता है। नहीं तो आपको एक चीनी कंपनी आती है उसका प्लेटफॉर्म देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये हैरियर और नेक्सॉन के बीच का ब्रांड रहेगा तो इसको आप कह सकते हो तरीके से मिड साइज क्रॉसओवर SUV ये होने वाली है। तो इसमें आपको ज़बरदस्त बहुत अच्छा लुक्स और फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। बाकी ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा कि TATA कॉम्प्रोमाइज़ करेगा सेफ्टी के ऊपर। इस गाड़ी में भी आपको TATA की और दूसरी गाड़ी की तरह बहुत ही ज़बरदस्त सेफ्टी रेटिंग देखने को मिलने वाली है। यहाँ पर दोस्तों इसमें आपको 1.4 लीटर का पेट्रोल इंजन और 1.6 लीटर का डीजल इंजन देखने को मिलेगा और इसमें भी आपको अच्छी खासी परफॉर्मेंस और ट्यूनिंग देखने को मिलने वाली है। एक्सटीरियर से बात करें तो एक्सटीरियर से लुक पूरी तरीके से चेंज होने वाला है। ऐसा नहीं होगा कि जो हैरियर और जो सफारी है उसका जो लुक्स है सामने एकदम सिमिलर टाइप लगता है, लेकिन इस कार में आपको एकदम नया और फ्रेश लुक देखने को मिलेगा, मतलब आपको मज़ा ही आने वाला है। मतलब इसके सेगमेंट में और दूसरी कार नहीं होगी जो कि लुक्स में, परफॉर्मेंस में और कंफर्ट में इसको टक्कर दे सके। यहाँ पर इंटीरियर की बात करें तो इंटीरियर में भी आपको बहुत ही ज़बरदस्त वर्क देखने को मिलने वाला है। आपको डुअल टोन में इंटीरियर देखने को मिलेगा। और कंफर्ट की बात करें तो कंफर्ट भी इस कार में आपको बहुत ही ज़बरदस्त देखने को मिलने वाला है। फाइव पीपल की सिटिंग कैपेसिटी इसमें आपको देखने को मिलेगी। पीछे आपको आर्मरेस्ट और एयर प्यूरीफायर भी देखने को मिल सकता है, वायरलेस चार्जिंग, और हो सकता है कि पीछे भी आपको वायरलेस चार्जिंग देखने को मिल जाए। दोस्तों इस कार में आपको इतने सारे फीचर्स मिल जाएंगे, आपको और दूसरी कार में नहीं मिलेंगे। सेफ्टी फीचर्स में आपको तगड़े मिलेंगे, मतलब इसमें आपको फाइव एयरबैग्स देखने को मिलेंगे, नेविगेशन, ब्लाइंड स्पॉट, ये सब चीज़ें आपको देखने को मिलेगी, A B S, E B D, electronic stability, ये सारी चीज़ें इसमें आपको देखने को मिलेगी। बाकी दोस्तों उम्मीद तो की जा रही है कि इस कार में आपको फोर एक्स फोर देखने को मिलेगा, मतलब इसमें आपको ऑल व्हील ड्राइव सिस्टम देखने को मिलेगा। लेकिन अगर TATA कॉस्ट कटिंग करेगा तो इसमें आपको सिर्फ टू व्हील ड्राइव भी देखने को मिल सकता है। और इसमें आपको कुछ मोड्स भी देखने को मिल जाएंगे, इको मोड, स्पोर्ट्स मोड, तो मोड्स के साथ ये कार आपको अवेलेबल होगी। ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल और फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील इसमें आपको अवेलेबल होने वाला है। और TATA की हैंडलिंग तो हमेशा से बहुत ही ज़बरदस्त होती थी। बाकी दोस्तों मैं कहूँगा आपको TATA की तरफ जाना चाहिए, आपको इंडियन मैन्युफैक्चरिंग ब्रांड की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि वो इतनी मेहनत कर रहा है, इतने ज़बरदस्त ज़बरदस्त मॉडल लॉन्च कर रहा है, तो आपको उनकी तरफ जाना चाहिए। आपको किया जैसी कार की तरफ नहीं जाना चाहिए, एक सड़े लुक्स के पीछे आपको नहीं जाना चाहिए, आपको अपनी सेफ्टी ज़रूरी देखना चाहिए पहले। इसलिए मुझे लगता है कि आपको TATA की कार की तरफ जाना चाहिए, आपको इंडियन मैन्युफैक्चरिंग ब्रांड लेना चाहिए, क्योंकि इसमें आपको सेफ्टी फीचर्स और बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल जाता है। बाकी अगर बात करेंगे इसका एक्सपेक्टेड प्राइस क्या होने वाला है तो इसकी जो स्टार्टिंग प्राइस है वो है अराउंड 11 लाख रुपीज़। और अगर बात करें इसका टॉप मॉडल कितने तक जा सकता है तो इसका टॉप मॉडल आपको तकरीबन 17 टू 18 लैक्स तक देखने को मिलेगा, जो कि मेरे हिसाब से वर्थ फॉर मनी है TATA की कार के लिए। और अगर बात करें ये कार कब तक लॉन्च होने वाली है तो अभी तो इसकी कोई एग्जैक्ट डेट निकल कर नहीं आई है, लेकिन पूरी उम्मीद की जा रही है कि इस साल के एंड में TATA आपको इसकी डिटेल्ड और अच्छी खुशखबरी आपके लिए लेकर आने वाला है। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोज़ लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.